दोस्तों कैसे हैं आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे हैं और अपना अपने परिवार का बहुत अच्छे से ध्यान रख रहे हैं। तो दोस्तों यूएसए कनाडा का जो बॉर्डर है प्रॉब्ली दुनिया में सबसे फ्रेंडली बॉर्डर्स में से एक है और आप आसानी से एक दूसरे कंट्री में जा सकते हैं। ऑफ कोर्स आपके पास परमिट होनी चाहिए। तो मैंने भी ट्रैवल किया, जो कि मैं आपको इस वीडियो में ये दिखा रहा हूँ कि आप जब लौटते हैं यूएसए Detroit Windsor tunnel तो आप कैसे लौट सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। ऑफ कोर्स आप रास्ते को अपने मैप पर कर सकते हैं सेट। यहाँ पे देखिए कनाडा ओनली का एक साइन बना हुआ था, तो यहाँ से मुझे लेफ़्ट टर्न लेना पड़ा। यहाँ पे एक स्टॉप साइन है और फिर यहाँ से वन वे है, तो यहाँ से मुझे लेफ़्ट टर्न लेना है। ऑफ कोर्स सिग्नल वगैरह देखकर आप निकल सकते हैं। तो जब आप इस रोड पे घुसेंगे, यहाँ से बॉर्डर टनल बहुत नज़दीक है आपके राइट पर। तो यहाँ पे जो राइट के दो लेन है जिस पे देखिए कनाडा ओनली लिखा हुआ है, तो आपको ये लेन पकड़नी है और यहाँ से आप बस अब यूएस टॉल गेट तक पहुँचने वाले हैं। यहाँ पर आपको राइट टर्न लेना है, बस देख कर लीजिएगा दोस्तों, काफ़ी ट्रैफिक है और जैसे <laughs> देख कर आप टर्न लीजिएगा। तो आपने टर्न लिया। यहाँ पर देखिए अब कैशलेस गेट्स हैं, जहाँ पर आप अपने क्रेडिट कार्ड से स्वाइप करके आप आगे बढ़ सकते हैं। आपने देखा होगा पिछले स्क्रीन पर विंडसर टनल भी लिखा हुआ था, विंडसर डेट्रॉइट टनल। ये देखिए कैशलेस टॉल्स हैं। तो यहाँ पर US six point something I think, मुझे याद नहीं एग्जैक्ट अमाउंट, सिक्स पॉइंट फाइव, हाँ सिक्स पॉइंट फाइव वो देखिए वहाँ लिखा हुआ है। तो आ, मैंने यहाँ पर अपना कैनेडियन कार्ड यूज़ किया, बहुत आसानी से एक्सेप्ट हुआ, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। कुछ कैश गेट्स भी हैं शायद अदर साइड, तो वहाँ से आप निकल सकते हैं। और देखिए यहाँ पर ये हेल्पर्स हैं, जो ऑफिसर्स हैं, अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो आप उनसे आ, मदद मांग सकते हैं। मुझे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, मैं भी स्वाइप किया और जस्ट स्वाइप करते ही मैं यहाँ से आगे निकल गया। यहाँ पे मैं थोड़ा रुका और यहाँ पर रुकने के बाद मैंने अपना आ, कार्ड जो था वापस अपने पॉकेट में रख लिया, वॉलेट में, और यहाँ से मैं आगे चला। अब यहाँ पे हम टनल में घुस रहे हैं। तो टनल देखिए ये आपका इंटरनेशनल border crossing है और इसमें सिंगल लेन है, तो आपको कहीं रुकना नहीं है। पहली बात, आपको ड्राइव करते जाना है और ड्राइव करते जाना भी है तो देखिए उसमें स्पीड लिमिट है। यूएसए साइड में 25 माइल्स पे लिखा रहेगा और कैनेडियन साइड में 40 किलोमीटर्स, क्योंकि कनाडा में यूएसए में अभी भी माइल्स में यूज़ होती है। देखिए सिंगल लेन है दोनों तरफ से, कहीं कहीं आपके डिवाइडर्स हैं, कहीं कहीं आपके डिवाइडर नहीं हैं, तो आपको केयरफुली ड्राइव करनी है, ठीक है। हो सकता है कि इतनी लाइट है और सामने वाला काफ़ी तेज़ रोशनी भी रखे, तो इसलिए आपको केयरफुली ड्राइव करनी है ताकि कोई दुर्घटना ना हो। और हाँ, जैसा मैंने कहा, आपको कभी-कभी वो, आपने देखा होगा राइट साइड में सिग्नल्स लगे हैं, कभी-कभी वो अगर ब्लिंक करें तो उसके हिसाब से आपको डिसीजन लेना है, नहीं तो आप टनल को फॉलो कर सकते हैं। जैसे मैं जब कर रहा था तो उतना कुछ भीड़ ऐसे कुछ नहीं था, मैंने आराम से टनल को ये फॉलो किया और मैं करते जा रहा हूँ।
और अब जल्दी ही एंड करेगा। देखिए आप, और अगर आपका मोबाइल एक्टिव है और उसमें सिग्नल है तो बीच में ही आपको मैसेज आ जाएगा कि वेलकम टू Canada, क्योंकि यही आपका इंटरनेशनल बॉर्डर है जो आप क्रॉस करके Canada में एंटर कर रहे हो। अब बस सामने ही है। हाँ, जैसे टनल एंड हो रहा है आप कैनेडियन चेक पॉइंट्स पहुंच रहे हो, बॉर्डर चेक पॉइंट्स, जहां पर आपकी प्रोसेसिंग स्क्रीनिंग की जाएगी। यहाँ पे देखिए आपको गाइड भी किया जा सकता है कि आपको किधर जाना है। जैसे वहाँ देखिए एक व्यक्ति लोगों को गाइड कर रहा है, ऑल ट्रैफिक के साइन भी लगे हैं। तो यहाँ पर मैं जो जो भी गेट खुले हुए हैं जहाँ पे ओपन और फ्रेंच में भी वो लिखा रहता है, वो ग्रीन में जला हुआ है, वहाँ पर आप जा सकते हो। वो देखिए वेलकम टू Windsor, ये Canada में आप ऑलरेडी, तो वहाँ पर आप जा सकते हो। और अगर रेड है तो गेट, तो मतलब वो क्लोज्ड है। तो आपको अपनी लाइन का वेट करना है। आप यहाँ पे हॉन्क मार के आगे नहीं जा सकते क्योंकि आ, हर एक केस को डिफरेंट तरीके से प्रोसेस किया जाता है। कुछ लोगों को कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कुछ लोगों को ज़्यादा क्वेश्चन, चेकिंग भी की जाती है। मेरे साथ वैसा कुछ नहीं हुआ था, बहुत आसानी से हो गया था, लेकिन आपके साथ आपके केस के बेसिस पे हो सकता है। तो ये काम पूरे करने हैं दोस्तों। उसके बाद यहाँ जब मैं पहुँचा तो मुझसे बहुत सिंपल क्वेश्चंस पूछे गए कि कितने दिन बाहर थे, कहाँ रहते हो, क्या लेके आ रहे हो, ये सब करते करते। और जैसे ही आपने पॉइंट किया, वो देखिए फोर पॉइंट शेराटन, वो Canada में है, सामने ये Canada का बोर्ड लगा हुआ है और इसी के साथ आप Canada में इंटर कर रहे हो और यहाँ से आप Windsor में इंटर कर गए। तो इस तरह से।